Isometric champ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम मोहित वर्मा है।
आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि square thread कैसे बनाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आप ध्यान देंगे तो आप पाएंगे कि इसमें दो square thread दी हुई है, एक इंटरनल दूसरी एक्सटर्नल। तो आज की इस वीडियो में हम खाली एक्सटर्नल थ्रेड बनाएंगे क्योंकि दोनों को बनाने का तरीका सेम है, बस हैचिंग का फ़र्क आ जाता है। एक में हैचिंग अंदर की तरफ दी हुई है और दूसरे में हैचिंग बाहर की तरफ दी हुई है।
सबसे पहले हम देखेंगे कि इसकी जितनी भी डायमेंशन है वो सारी पी के फॉर्म में दी हुई है, लेकिन पी इसमें कुछ मानने को नहीं दिया है। पी का मतलब यहाँ पिच से है, तो यहाँ हम पी की वैल्यू मान लेंगे 40 mm, पी बराबर 40 mm।
तो दोस्तों इस बात का ध्यान देना कि अगर आपके एग्जाम में पी की वैल्यू दी हुई है तो आप वही वाली पी की वैल्यू मानेंगे, लेकिन अगर आपके एग्जाम में पी की वैल्यू नहीं दी हुई है तो आप कुछ भी मान सकते हैं। वैसे नॉर्मली एग्जाम में पी की वैल्यू दी होती है।
अब 0.5 पी की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ हम 0.5 को पी से गुणा करेंगे। पी की वैल्यू 40 है, 0.5 को अगर हम 40 से गुणा करेंगे यहाँ आ जाएगा 20 mm। सबसे पहले हम देखेंगे कि थ्रेड की लंबाई कितनी है यहाँ से यहाँ, तो इसके लिए एक फार्मूला ये है 3P बराबर 3P का क्या मतलब है, हमको जितनी थ्रेड बनानी होगी, एक थ्रेड हो गई, दूसरी थ्रेड होगी, तीसरी थ्रेड, मतलब हमको जितनी चूड़ी बनानी है हम उतने से गुणा करेंगे।
नॉर्मली 3 थ्रेड में ही हमारे थ्रेड के सारे भाग कवर हो जाते हैं, इसलिए हम यहाँ 3 से गुणा कर रहे हैं।
3P की वैल्यू क्या आएगी, P की वैल्यू 40 है, तो 3 को अगर हम 40 से गुणा करेंगे आ जाएगी 120। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 120 mm की लाइन खींचेंगे। ये खींच ली 120 mm की लाइन। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना कि ये लाइन आपको हल्की पेंसिल से खींचनी है, 4H से। अब हम इसकी वैल्यू लेंगे, इसकी वैल्यू, इसकी हाइट यहाँ से 0.5 पी है, जिसकी वैल्यू निकली है 20 mm। यहाँ से हम 20 mm ऊपर जाएंगे, वापस इधर आएंगे 0.5 पी, आगे 20 mm इधर, वापस नीचे आएंगे हम 20 mm। यहाँ से 20 mm का गैप छोड़ रखा है इसने, ऐसा यहाँ से भी लेंगे, 20 mm ऊपर गए, 20 mm इधर गए, 20 mm नीचे आ गए।
दो स्क्वायर बॉक्स बन चुके हैं फाइनली। अब हम यहाँ तीसरा स्क्वायर बॉक्स भी बना लेंगे।
इसकी हाइट ले ली हमने 20 mm, यहाँ से भी ले ली 20 mm, ये आगे नीचे हम 20 mm। तो आप देख सकते हैं हमारा ये वाला पोर्शन बन चुका है। सिर्फ इसमें एक चीज़ मिटानी है, वो ये रही, ये जो इसके बीच में लाइन खींची हुई है ये लाइन यहाँ नहीं आएगी, तो ये 3 लाइन इरेज कर लेते हैं।
ये 3 लाइन इरेज कर ली हमने। अब देख सकते हैं हमारा ये वाला थ्रेड बन चुका है। अब जो इसका ये वाला हैचिंग है, इसके लिए हम इस थ्रेड को थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे, ऐसे इसको फ्री हैंड बना लेंगे।
तो चलिए अब ये हैचिंग जल्दी जल्दी कर लेते हैं। इस बात का ध्यान रखना कि ये जो हैचिंग हम कर रहे हैं, इन हैचिंग के बीच का गैप सेम होना चाहिए। ये नहीं कि कहीं 2 mm का गैप है तो कहीं 1 mm का गैप है।
ये हैचिंग कर दी हमने। तो चलिए अब इसके कुछ डायमेंशन दे देते हैं।
इस बात का ध्यान देना कि इसकी डायमेंशन हम P के फॉर्म में ही देंगे, नंबर में नहीं देंगे।
ये हमारा square thread कंप्लीट हो चुका है। तो फाइनली अब हम नीचे लिख देंगे square thread.
उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हुई होगी। अगर यह वीडियो आपको पसंद आती है तो इसको लाइक कीजिए। हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कोई और डाउट रह गया तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अब आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।